आजे वात करशु दादा मेकण नो बिल्खामा धूनों उनालानी सखत गर्मी छे सूर्य मध्याने तपे छे अने उग्र गर्मी फेंकाई छे संत मेकण खभे कावड उपाडी बगलमा सामाननू पोटलू लटकावी ने चालता चालता बिलाखानों पादर आवी रहो छे चारे बाजू नजर करता लिली जाडी नजरे पड़े छे जेम जेम नजिक आवे छे तेम तेम तड़ावनी पल अने ते परना लिला कुंजार जाडो निहारे छे तेमने तरस पड लागी छे तेथी तड़ावनी पारे एक घाटी जाडीवाडा अने पहोडा मोटा वड नीचे उभा रही कवादने तेनी डारी पर लटकावे छे बगल माथी सामाननों पोटलू छोडी ते माथी जलपात्र काढी तड़ाव माथी पाणी लावी तरस छिपावे छे अने आसन माटे भूमी का नक्की करी वडलाने चाये पूर्व दिशामा उगता सूर्य ना दर्शन ठायते हेतु थी त्या धूनानी स्थापना माटे प्रथम कोतानी पासे नू त्रिशुल खोसे छे गायोनू गोबर चान लावी त्या थोडू लीमपड पण करे छे ने पच्छी ते पर अग्निदेवनी स्थापना करी धूनों नाखे छे बपोर्नी गर्मीने कारणे वादनी चायामा आरोटता आराम करी रहेला बेत्रण मानसों महात्मा मेकड पासे आवी जीनाम करे छे तेमाना एक चालीसेक वर्सनी उमरना धर्मशी आयर आवे छे तेना गड़ामा तुलसीनी माडा छे कपाले चांदलो छे प्रभू भक्तीमा तेनू जीवन जणाय छे संत मेकडनने विन्यती तेने पुछियू बापू क्या थी पधारो छो गिर्नार्थी संते उत्तर आप्यो अही पधार्या प्रभू भजन माटे बापू गाम्मा पधारोंने चोर पर विश्राम करो त्या रोटी पाणी वगेरे मली शके अही तो तदन एकांत वास छे बोजन पाणी नू शू कर्षो बगवान सर्वे ने दरेक स्थड आपे छे बापू आ वडला वाडू स्थड जाखू छे अही भूत प्रेतनों वास छे आ भूमी मां आवता गामना मानसों डरे छे जे थी अही कोई पण मानस आवशे नहीं मैकणे कहिऊं कमे केम अही आव्या तमने भूत प्रेतनों डर लागतो नथी बापू हूं तो एकलोज छूं मारा कुटुम्ब मां कोई नथी मने मृत्यूनों डर नथी जे थी मने कोई नो भई रहे तो नथी आ कारणे अही एकांते आवी रामटर करू छूं सारू सारू तमे तो आवता जशोने क्यारेक क्यारेक हडवा मरवा मां मजा आवशे महात्मा मेकडे कावडना तुमबडा मां थी लोट काढ़ी बे धोसा बनावी अगनी पर पकावी रहा बाद तेमा निमक अने मर्चू भेलवी तेनों आहार लिधोंने पछी म्रुगहाला बिछावी प्रभू स्मरण मां लागी गया आयर भक्त धीरे धीरे विनय पूर्वक बाजू मां आवी बैसे छे अने महात्मा मेकडने रुचित रिती मां वाद्चित करे छे बापू संसार मां जेटलू रामनू नाम लेवाई तेटलू वधू सारू छे मनुष्य अवतार फरी फरी ने मलवानों न थी आप अही पधार्या छो तो मने आपना सत्संग थी घणोज लाप थशे बापू मारा जेवी कमसेवा होई ते जणावता रहेशो महात्मा मेकडे कहिऊ हूं मारू सर्व कामकाज सुर्योदै पहलाज करी कावड लई वस्ती चेताववा जाऊं छू ने त्या थी आवी मारी प्रवृत्ती प्रभू भजननी होवा थी ते माज मस्त रहूं छू बनता सुधी हूं कोईने तकलीफ आप तो न थी तमारा बोल वर्तन पर थी तमे निखालस दिलना प्रभू भक्त हो ते मने जणाई छे जे थी तमे फुर्सदे खीशी थी अही आवता रहेशो हूं खोटा डाकडी माक अने दंभी मानवों नो सहवास करतो न थी ते मज वदू पड़ती माया एतले के लोकलागणी मा वसनार न थी मने तो एक ज राम नाम नो आधार छे संत मेकन रातरी प्रभू स्मरण मा पसार करी सुर्योदय पहलासनान पुजाती परवारी वहली सवारे मधूर मीठी घंटडियों ना नाध्थी कावड कांदे खबे धरी बिलखा गामनी वस्ती चेताववा जाय छे अलक अलक ना उम्दा नात्थी शेरियों गुंजी रहे छे आ अनेरो शब्द सामरी फड़ियानी बहनों एक ठी ठाय छे घेर घेर थी लोट ना बे हाथे पसला भरी कावड मा लोट मुके छे महात्मा मेकन बिलखा गामना लगभग बधा फड़िया फरी आवी पोता ना धूना पासे आसने आवे छे कावड ने वडला पर उँचे लटकावी लावे लोट नी रिद्धी बहार काढ़ी जाडा मोटा धोसा बनावी धूनाना अगनी पर पकावी रहा छे जे माथी बे धोसा अलग गव ग्रास माटे राखे छे आ समय धर्मशी भगत जीनाम बापू कही बाजू माँ सामे बैसे छे संत मेकन धर्मशी ने पूछे छे के अही कोई गाई नजरे चड़े छे जो होई तो तेने आ धोसा खवडाववा छे बगत धर्मशी उबो थाई नजर करे छे तो एक गाई जोवा मड़े छे जेथी ते कहे छे के लावो बापू तेने खवडावी आवू संत मेकन पोतानी क्षुधात रुपती माटे आहार लई बाखी ना धोसाओ कुत्राओने नाखे छे सूर्यास्त समय कावडना तुमड़ा मा बाकी रहला लोटने काढ़ी तडावनी पाडे नाना मोटा जाडोना थडमा किडियारा रुपे पुरे छे आ रिते प्रभु भजननी प्रवरुती मा बिलखा गामे धुनी पर महात्मा मेकननी तपस्या थई रही छे बिलखा गामना जता आवता मानसो अने गामनी बायो तालावे पाणी भर्वा आवती जती सव कोई निहारे छे के अही कोई महात्मा रात दिवस आसन लगावी बैठेल छे आ स्थर घणोज जाखू छे अही कोई रात्वासो रहेतू नथी तेमज कोई आस थड़े जरूरी काम होए तो पड़ जतू नथी आ बावाने भुत प्रेतनों पड़ भै लागतो नथी जे थी ते 54 कोई सिद्धी मेरवेलो संत जणाय छे वीजे दिवसे संत मेकन कावड फेर्ववा जाय छे त्यारे गामनी बहनों कावड मा लोट मुकी महातमा मेकने पुछे छे कर बापू तमे तड़ावनी पाले वड़ना जाड नीचे आसन राख्यू छे ए सारू नथी त्या थी घणा मानसोंने भुत प्रेते भर्खी लिधा छे आ सामबरता संत मेकने कहिँ बहनों भूत कदाच मने भर्खी जशे तो पड मने इश्वर पासे तो खाडो करशे ने आथी मने इश्वर ना जल्दी दर्शन थशे मने मृत्यू नों दर न थी जे थी इश्वर ना प्रतापे हुँ निर्भय पणे त्या रात्री वितावु छू मारा राम रटना प्रतापे गाम ना भाई भहनोंने पड हवे भुत प्रेतनों भय न थी जे थी सव कोई त्या खुशी थी हरीफरी शके छे बहेनों सव नवाई पामे छे बे दिवस मां आवा भयानक स्थर नो भय दूर करनार आ महातमा चमतकारी लागे छे तेथी गामनी वस्तीना ते बहु भाविक ने पूजनिय रुपे बनवा लागया दिवसे अने सांजे कोई ने कोई भाविक पुरुशो दूधना करशिया चासने घीपण महातमा मेकणने आसने पहुचाडवा लागया सत्संग नी चर्चा मा पड़ आवतांचता थवा थी महातमा नी प्रशंसा घणी प्रसरी गई आसपास ना गामडाव मा थी पड़ सत्संग माटे अवार्नवार मानसोय आववानू शरू करियू आवतांचता मुसाफरो तड़ावनी पाड़े वणनी हायाए विश्रांती लेवानू करता होवा थी अही अतितियो पड़ आववा लागयाने तेने खोराक पाणी माटे महातमा सगवड करी आपता दर्रोज बकोरे एक टांक आस्थळे अनाजनो खानार कोई मानस आवे ते भुख्यो न जाए जेम जेम समय पसार थतो गयो तेम तेम आस्थळ भजन भाव प्रभुमय जीवान रुपे शोभास्पत थतू गयो चोमासू नजिक आवता गाम ना भाविक लोकोए वर्साद मा महातमा ने मुश्केली न पड़े ते माटे त्या एक घासनू छापरू परणकुटी बनावी आपी जेथी महातमानी मढी के गुरू गोर्खनाथ नी मढी जेवी दीपी रही बिलखा गाम मा दिन प्रती दिन सत्संध अने परोपकारी कार्यनी प्रवरुतियों महातमा मेकरना सरस मार्गदर्शन थी थवा लागी लोकोनी वधू पड़ती अव्रजवर थता धर्मशी भगत महातमा मेकरना आश्रमनी सेवामा पोताना तन्मन्थी कामगिरी करता लगभग बधू कामकाज तेमने उपाड़ी लिधू पाणी भर्वू, रोटी पकावी वगेरे धर्मशी भगत धन भाग्य धर्मशी ना होंसे होंसे करी रहा धर्मशी भगत ने तो जोईतू मर्यू पोते एकलो होवा थी घर मा रहेवू गमतू नहीं ते थी तेओ बहारज फरता तेमनू शरीर पण कशायलू खड़तल होवा थी तेने कामकाज मा लेश मात्र थाक लागतो नहीं अंगमा आरस न होवा थी महात्मा मेकडनो ते भाविक भक्त बन्यो महात्मा मेकडनो एक ज उद्देश के मारू योग साधक जीवन प्रभुबंदगी साथे जगतना मानवो ने सदपन्थेच दोर्वानू छे तेथी तेओ तेमना सचंध मा आवता लोको ने जीवन नो सारो राह बतावतो आ प्रवरुति थी बिल्खा अने तेना दश-वीस गाम मा महात्मा मेकडनी सारी कीर्ती फेलाई गई महात्मा मेकड कोई वचनसिद्ध पुरूष छे तेनू आपेलू वचन ने बोलेला बोल साचा पड़े छे तेथी घणा मानसो संत मेकडने एक देवताई महात्मा तरीके पड मानवा लागया आवी प्रशन साथी बिल्खा गामनो धन्जी नामनो लुहानो महात्मानी महरबानी मेलववा माटे तेमना आश्र में अवार्नवार आववा लागयो धन्जी ठक्करनी उमर पचासेक वर्शनी वेपार धन्दो सारो होवाना कारणे 65 के पड़ सुखी बधू सुख होवा छटा तेने एक उनप सालती हती तेने घेर संतान न हतु ते माटे तेने घणा वर्शो थी संत फकीरोना आश्रा लिधा ने बाधा आखडी राखी पड़ तेने त्या संतान प्राप्त थाईज नहीं तेना मा थोडिक दुराचारी वृती पड़ खरी तेना विशय विकारी दुर्गुण ने कारणे बिलखा मा तेने कोई सदगुणी तरीके मानतू न हतु जेथी कितलाक लोको तेना अवगुणों नी वातो पण करता तेनी अव्रज्वर संत मेकणना आश्र में थती जोई धर्मशी भगते अने बीजा मानसोय संत मेकणने सुचना करेली के बापु आ धंजी लुहाणों दुराचारी छे ते आपणा आश्र में आवे छे ते सारू नथी आपणे त्या सचंग मां बहनों पण क्यारेक आवे छे त्यारे आवा मानसो क्यारेक अविचारी पगलू भरे तो नवाई नहीं माटे तेने आश्र में न आववा माटे आपश्रिये सुचना करवी जोईये महात्मा मेकणे तेना प्रत्युत्तर्मा जणावियू के हुँ तेना स्वभाव अने तेनी विकारी द्रष्टियों तो जानी च चुक्यों छुू। पड़ अमारो साधुनो धर्म छे के आवाज कामांध लोकोंने सदमार्गे दोर्वा अने तेमनू जीवन सुधार्वू। आवा पंथ भुलेला ने सतमार्गे चड़ावी शकिये तोज अमारू कार्य सार्थक गणाए। भले खुशी थी आवे जाए। हुँ तेने समय आवे समझाविश। खोड़ा समय बाद लुहाणों सांजना सूर्यास्त समय बाद दूदनों कर्शियों लई महात्माना आश्र में आवे छे। बापु आ दूद कोई वासण मा ठालवी लियो। एम कही कर्शियों मुकी महात्मा पासे बैसे छे। संत मेकण धन्जी ने पूप्र करे छण। धन्जी ने वेपार धन्धा सारा चालता होवानू वगेरे कुशरता पूछे छे। धन्जी बे हात जोडी महात्मा मेकण ने कहे छे। बापु बधू सारू छे। पड़ मारे त्या शेर माटी संतान नी खामी छे। जेकी संतान प्राप्ती माटे में घणा देवस्थान अने महात्माओना शरण लिधापड मने हजू सुधी ते लाब मल्यो नथी। परंतु अप दयाडू छो। वचन सिद्ध महात्मा छो। आपना चमतकार अने परचानी सारी प्रशंसा हं घणा मानसो मां साम्बली रहो छू। आप मारो उद्धार करो अने मारे त्या पुत्रनी प्राप्ती थाय तेवा आशिर्वाद आपो। महात्मा मेकडे कहिँ हूँ कई पीर के ओलियो नथी। मने मारी प्रशंसा पसंद नथी। मने जोवामा आवे छे के इश्वरे तारे त्या संतान नथी आप्यू ते वाजबीज छे। तारा दुर्गुणोंने कारणेज तारी स्त्री ने वांज्यापणू भोगव हूँ पड़े छे। माटेतु तारू वर्तन सुधार्वा अंगे आज थी निश्चय कर। कही महात्मा मेकड धंजी ने एक साखी मां संबोधे छे। धंजी पुत्रनी प्राप्ती माटे फाफा मारे छे कें। सरस्सर्तू समझी लई साचू लेतू नाम। परनारी मात समझ समझ जन्नी जें। करुणा सागर कृपा करशे जरूर ले आ नाम। भावार्थ, धंजी, तू तारू प्रथम तेक ले के कोईपण स्त्री मारी माता छे। तेना शरीर समक्ष जोताज तारे माथी धरी लेहू के आ मारी जनेता छे। तेना उद्रेथी मारो जन्म थयो छे। तेम तारे विशेशमा एपण मानी लेहू के आ जनेता ना स्तने मे धावन धावियू छे, पैपान कर्यू छे। संत मेकणनों उगदेश ग्रहन करीते बे हाथ जोडी संत मेकणने खातरी आपे छेके, हुँ आज थी आपनी अज्यनू कायमने माटे जरूर पालन करीश। आ रिते तेने खातरी आपया बाद पोतानू नहु जीवन सदाचार, सुनीती, ब्रह्मचर्यनू पालन वगेरे ग्रहन करीऊ। जे थी गामना लोकोंने आश्चर्य थयू के आध्मनो आखलो दुराचारी कामांद एकाएक केम सदमार गे दोरायो। धीरे धीरे बधाने जानवा मर्यू के ते महात्मा मेकणना उपदेश थी निती ने पंथे सदमार गे दोरायो। ए तेना धन भाग्यने आपना पड अहो भाग्य छे के आपना गामे आवा निखालस दिलना महात्मा आव्या। धनजी ठककर जीवन परियंत आ उपदेश थी एक संसकारी मानव बन्यो। तेने त्या बैएक वर्ष बाद इश्वरे पुत्र आपयो। तेथी ते दयाधर्मने नितिथी वर्तवा लाग्यो। बिलखाना कडावनी पाडे विशाल मोटा वणनी छाया नीचे महात्मा मेकणनों आश्रम रात दिवस भक्ती मैं दीती रहो। दर मासे एकादशी ने सुद्ध बीजनी तिथिये भजन भावनों सारो उत्सव ठाई रहतो। सैकडों मानसोंने अव्रज्वर भक्ती मेला रूपे आसपासना विस्तारों माथी पड रहे छे। आवा उत्सव मां अखंड रामधूनों लेवाय छे। महातमा मेकड आ उत्सव मां खुबच आनंद मैं बने छे। भक्त मंडलना मानसों भजनोंनी मौसरों करे छे। साखियों आपे छे अने पछी संत मेकड ने तेमनी साखियोंनों सररसार समझाववा विननती करे छे। महातमा मेकड पोतानी रचित एक साखी कच्ची भाषामा एकतारा पर साखी बोले छे। खराई धल खट्या, मेंडी धल मुठा। मेकड चे सर्गा पूर जी शेरिये गांठडियों वारा न ढधा। भावार्थ, पोतानी पासेनी मिलकत माथी गरीब, अनात, अतिथी, बेकार ने जे काई मदद आपी तेको आपे छे, अने सहाई रूप ठाय छे ते आ जन्म मा जितियों। पड़ जे पैसों मेरे छे, अने कोईने कशी मदरूप ठता नथी, ते मुण्ठा एटले के कर्महिन बने छे। तेनों मनुष्य जन्म उप्योगी न ठता तेनू जीवन निर्थक छे। आवा लोभी श्रीमंतों मृत्यू पामता तेनी ननामी नी साथे तेओ द्रव्य नी पोटली लई जई शकता न थी। इटले के मृत्यू समय मेर्वेल पैसा साथे आवता न थी। आ सरस साखी थी घणा लोकों ना हृदय पल्टाई गया। दुखी के दर्दी तेमज गरीबोने उप्योगी थवा पोतानी पासेनू द्रव्य वाप्री अर्ष्प्रस एक बीजाने उप्योगी थईये। आवा भाई चारा अने प्रेमभावनू वातावरण जाम्यू छे। भक्त मंदली मां थी अवाज आवे चे के जियो बावा जियो। हजू काईक संभणावो। महातमा मेकण फरी थोड़ी साखी संभणावे चे। चोरी मां चितन राख जे पर धन करो हराम। कापडी मेकण नो सार आ सहाय कर्षे श्री राम। सत्य बोली, सत्य पालन, सत्यनी सारी रित। कापडी मेकण एक हे प्रभुथी बंधो प्रीत। महातमा मेकण पासे आवतो जतो एक कर्षन नामनों कुम्भार बहुँच भक्ती भाव मां वितावे चे। संतनों सार ग्रहण करे चे। ते एक दिवसे संत मेकण ने बे हाथ जोडी विननती करे चे के महाराज माराथी काई पुनकुनारत थयू न थी, मने कोई एवो सारो रस्तो बतावो के हूं पुणे ना काम्थी दर्रोज सारी प्रवृत्ती करी शकू। महात्मा मेकणे कहिँ के एक पुण्यनों सरस रस्तो छे। ते जो करी शके तो सारू कार्य छे। एम कही साखी कहे छे। तारणहार तार्शे जरूर करो सुकृत काम। गव पंखीनी सेवा करो तो तार्शे श्री राम। आ सेवा करवा माटे तु आवती काल थी मारी साथे बगल मां बे जोरी भरावी सवारे कावड ने समय अही आवीज जे। हुँ जयारे कावड फेर्वू त्यारे तू पर तारो अलख अलख। नो सवाल नाख जे। पुणे पंथे कही घर-घर थी पंखी माटे चण अने गायों माटे गुवार मेरवजे। एक जोरी मा गुवार अने बीजी जोरी मा चण माटे दाना एकठा करी लेजे। तेनों उप्योग दरोज पंखियों ने दान नाखवा माटे, गायों माटे लावेल गुवार कोई वासन मां रांधी नबली थाकेली वयोगरुद गायों ने जाते खवडाववानू करजे। आ वडलाना चाये अनाजनों खुर्मों खानार कोई पन आवे तेनी क्षुधात रुक्ती थती। तेथी गाय, पक्षी, मनुष्य, कीडियों वगेरेना आश्रमे पेट भराता। संत मेकणे बिल्खा मां बार वरस धूनी पर रही भक्तिरस अने परोपकार प्रवृत्ती मां सरस समय पसार करी सेकडों मानसों ना हैया मां धर्मगंगा वहती करी तेमज मानवों ना हुरुद्यों ने शुद्ध चारित्रेशिल बनाव्या। महात्मा मेकण हरद्वारनी यात्राय जवानी वात भक्तमंडरी मां करे छे। भक्तमंडरी अने भावी को संधरूपे साथे आववानू कहे छे। पड़ महात्मा कहे छे के मारे तो हवे घणा स्थरे विचरवानू छे। साधू विचरतो भलो। ते कारणे मारे जुदे जुदे स्थर धूनी नाखी तपस्या करवी एम योग्य लागता हूं हवे आप सर्वेनी पासे थी भावभीनी विदाय लउंचू। बीला खाना भाविक मानसो संत मेकणने वडाववा माटे एकत्र थाई जाय छे। भाविको आ प्रेमार त्याग सहन न करी शक्ता सव कोईनी आखो मा आंसू छलकावा लाग्या छे। त्यारे संत मेकण सर्वने संबोधे छे अन कहे छे के मोहमायामा मनुशे लोलुक थवू नहीं। अकेले आए और अकेले जाएंगे कही फरी दरेकनी समक्ष उभा रही बे हात जोडी जाए जीनाम उच्चारी दाणीधार तरफ चालवा मांड्या। अट niñosोडित क्रिप्टित अग्या तरफ जाएंगे कालवा है जाग्या है 2 झालवा देधार lit.